नमस्कार, welcome back to my channel easy cooking and more. आज की मेरी रेसिपी है हरे_मटर_की_कचौरी, जो बनाने में आपको बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। मैंने यहाँ पर 400 ग्राम हरा मटर लिया है। इसे उबलते हुए पानी में डालेंगे एक चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी के साथ। इसे कवर करके बॉईल करेंगे। फ्लेम मीडियम रहेगा। 10 मिनट बाद देखिए यह पक चुका है। मटर को पानी से अलग कर लेंगे। छन्ने में ही मटर को छन्ने में ही कुछ देर रहने देंगे, जिससे इसमें अटका हुआ जो भी पानी होगा वो बाहर निकल जाएगा। अब मटर ऐसे मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन वो बिल्कुल पेस्ट हो जाता है, उसमें फिर मटर का उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता जो ये क्रस्ट वाले में आता है। एक टीस्पून जीरा, आधा टीस्पून अजवाइन और तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आधा इंच घिसा हुआ अदरक। कढ़ाई में मैंने दो टेबलस्पून तेल डाला है, यह गर्म हो चुका है, इसमें डाल देंगे। अगर आप हींग खाते हो तो एक चुटकी हींग भी डाल सकते हैं। मटर गैस बनाता है, इसलिए इसमें अजवाइन और हींग जरूर डालते हैं। मैश मटर में एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालकर इसे कढ़ाई में डाल देंगे। अब सारी सामग्री मिक्स करते हुए इसे मीडियम फ्लेम पर दो तीन मिनट तक भुनेंगे। अब स्वादानुसार नमक डालें। ध्यान रहे कचौड़ी के आटा में भी नमक रहेगा। भुन गया है। अब, अब एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चुटकी हींग डालकर मिलाएंगे। थोड़ा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डालेंगे। धनिया पत्ता डालने के बाद थोड़ी देर इसे पकाना है ताकि धनिया पत्ते की डंडी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, नहीं तो कचौड़ी बनाते समय कचौड़ी फट जाएगा। अब कचौड़ी के स्टफिंग को दूसरे बर्तन में ट्रांसफर करके ठंडा होने देंगे। जब तक यह ठंडा होता है हम कचौड़ी के लिए आटा मिला लेते हैं। यहाँ तीन कप गेहूं का आटा लिया है मैंने, आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हैं। एक कप इसमें सूजी मिलाना है। अब एक टेबलस्पून नमक, दो टेबलस्पून घी या रिफाइंड ऑयल डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर ले। इसे ऐसे बांध कर देखेंगे, अगर यह ऐसे बंधने लगा मतलब कचौड़ी खस्ता बनेगा, अच्छा तैयार है आटा। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर सख्त आटा गूंदेंगे।
आटा गूंथ लिया है। अब हाथ में थोड़ा घी लगाकर आटा पर ऐसे लगा के इसे 20-25 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। अगर जल्दी कचौड़ी बनाना हो तो आटा पहले ही मिलाएं, फिर भरावन के लिए मटर की तैयारी करें, क्योंकि भरावन तो हम फैन में भी ठंडा कर सकते हैं और फिर कचौड़ी बना ले फटाफट। यहाँ 25 मिनट हो गए हैं। आटा को थोड़ा मसल कर फिर से गूंथ लेंगे। ज़्यादा सख्त दिखे तो पानी हाथों में लगाकर गूंथे। यहाँ यह आटा बिल्कुल ठीक है। अब आटा के छोटे-छोटे लोई बना लेंगे। इसमें हल्का घी लगाकर ऐसे लोई तैयार कर लेंगे। फिर इसे उंगलियों से ऐसे करके एक चम्मच मटर वाला स्टफिंग डालेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और ऐसे बंद कर देंगे। हाथ से ऐसे प्रेस करके कचौड़ी बनाते जाएंगे। कढ़ाई में घी या तेल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया है। देखिए यह गर्म हो चुका है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब फ्लेम को लो करके उसमें कचौड़ी डालेंगे। ध्यान रहे कचौड़ी डालते समय फ्लेम लो हो। यह थोड़ी छोटी कढ़ाई है इसलिए इसलिए मैं इसमें तीन-तीन कचौड़ी के ही बैच निकालूंगी। थोड़े पेशेंस के साथ आराम से इसे अंदर तक पकने दें, जिससे यह क्रिस्पी होगा। कचौड़ी का एक बैच तैयार हो चुका है। एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में छोड़ते हुए कचौड़ी बाहर निकाल लेंगे। फटा हुआ दिखे तो डरना नहीं है, यह बहुत ही अच्छा बना है, खास्ता है। यह अंदर से एकदम सॉफ्ट और क्रिस्पी है। इसे आलू टमाटर की पतली सब्जी के साथ या फिर अपने पसंद की किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ऐसे ही सारे कचौड़ी बना लेंगे। इतनी जितना सामग्री मैंने यहाँ पर लिया है उसमें आठ लोगों के लिए यह काफ़ी है। आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक कर दें, जिससे मेरी नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच जाएगा। तो फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you for watching my video. Like, share and subscribe.